नमस्कार दोस्तों, Electrical Question Adda में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं Varistor. अक्सर आपने आपके इलेक्ट्रॉनिक्स आइटम जैसे कि टेलीविज़न, लैपटॉप और भी बहुत सारे इक्विपमेंट, जब आप उनके पीसीबी को देखेंगे तो वहाँ पर आपको एक ये कंपोनेंट दिखाई पड़ता है। अक्सर हम इसे कैपेसिटर समझ लेते हैं, लेकिन दोस्तों ये कैपेसिटर से थोड़ा अलग होता है और आज की इस वीडियो में हम देखेंगे इसी के बारे में और जानेंगे आखिर इसका उपयोग क्यों किया जाता है। दोस्तों यहाँ पीसीबी को देख रहे होंगे, यहाँ एक कंपोनेंट लगा हुआ है जिसे हम Varistor बोल रहे हैं और अक्सर ये पीसीबी में ही दिखाई पड़ता है। जैसा आप दूसरी पीसीबी को देखेंगे तो यहाँ आप देखेंगे कि कुछ आपको यहाँ पर रेटिंग इंडिकेट हो रही है। मान लीजिए यदि Varistor पर 260 बाय 20 इस तरीके की रेटिंग वहाँ पर शो हो रही है तो यहाँ 260 जो है यहाँ पर ये रेटेड वोल्टेज को इंडिकेट करता है। वहीं ये हमारा जो 20 है ये यहाँ से इस पॉइंट से लेके इस पॉइंट तक का डायमीटर को इंडिकेट करता है। तो ये कुछ रेटिंग होती हैं जो अक्सर Varistor पर लिखी होती हैं और अलग-अलग साइज में अलग-अलग रेटिंग के लिए ये Varistor हमारे मार्केट में अवेलेबल होता है और ये एसी और डीसी दोनों पर ही प्रोटेक्ट करता है। तो ये भी अक्सर आपने अपने घरों में तो देखा ही होगा कि हम नॉर्मली सेफ्टी पर्पज़ के लिए हम फ्यूज़ का इस्तेमाल करते हैं या उसे हम ओवर करंट से प्रोटेक्ट करने के लिए हमारे इक्विपमेंट को हम घरों में एमसीबी भी इस्तेमाल करते हैं, जो ओवर करंट या शॉर्ट सर्किट से कंडीशन से बचाने के लिए हम इस्तेमाल करते हैं। जैसे ही हमारा कोई ओवर करंट आता है किसी इक्विपमेंट में और हमारी एमसीबी ट्रिप हो जाती है तो और फ्यूज़ के लिए जैसे हम जानते हैं ये मेल्ट हो जाता है, तो ये हमारे ओवर करंट प्रोटेक्शन के लिए इस्तेमाल होते हैं। लेकिन अगर आपने कभी सोचा है कि हमारे ओवर वोल्टेज प्रोटेक्शन के लिए हम क्या इस्तेमाल करते हैं सर्किट में, तो उसी के उसी के लिए हम Varistor इस्तेमाल करते हैं, जो हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। यहाँ आप देख रहे होंगे कि हमारे Varistor पर यहाँ पर रेटिंग शो हो रही है 300 वोल्ट, मतलब ये हमारा वो जो Varistor है ये 300 वोल्ट रेटेड वोल्टेज के प्रोटेक्शन के लिए इस्तेमाल होगा। तो ये एक सेमीकंडक्टिंग डिवाइस होती है जिसमें आप जिंक ऑक्साइड का ये बना हुआ होता है। अभी हम इसकी कंस्ट्रक्शन के बारे में भी जानेंगे और ये हमारे इलेक्ट्रिकल और इलेक्ट्रॉनिक्स आइटम्स को प्रोटेक्ट करता है। किससे? सर्ज वोल्टेज से प्रोटेक्शन के लिए। अब दोस्तों आपके मन में ये क्वेश्चन भी आ रहा होगा कि सर्ज वोल्टेज होते क्या हैं, क्या ये रिपीटेड नेचर के रहते हैं या रैंडम नेचर के रहते हैं। दोस्तों आकाशीय बिजली जैसे कि हम लाइटनिंग बोलते हैं, इसका नाम तो आपने सुना ही होगा। अक्सर ये आपके घरों के इक्विपमेंट को डैमेज कर देती है। जैसे कि आपने कई बार सुना होगा कि लाइटनिंग होने की वजह से आपका टेलीविज़न या कोई लैपटॉप जब आप वर्किंग कंडीशन में जैसे आप या टेलीविज़न देख रहे होते हैं उस समय खराब हो जाता है। तो इस तरीके के स्पाइक्स को या जिसे हम वोल्टेज ट्रांजिएंट बोलते हैं, इसको हटाने के लिए ही हम Varistor का इस्तेमाल करते हैं। Varistor करता क्या है दोस्तों, ये हमारा वोल्टेज सर्ज जैसे कि 3 किलो वोल्ट का है, ये इसको 600 टू 700 वोल्ट में कन्वर्ट कर देता है, जिससे कि अब हमारा इजीली हमारा जो इक्विपमेंट है वो इसको सस्टेन कर पाएगा। और भी आप देखेंगे कि बहुत सारे रीजन हमारे सर्च के लिए होते हैं, जैसे कि हमारा कोई इंडक्शन मोटर जैसे किसी सर्किट में आ जाती है या इंडक्शन मोटर को ऑन करते हैं तो यहाँ पर भी हमारा स्विचिंग सर्ज हमारे सिस्टम में आता है, या कोई ट्रांसफार्मर जब ऑन कंडीशन में आता है तो भी एक सर्ज हमारे सर्किट में आता है। इसी से बचाने के लिए हमारे इक्विपमेंट में हम Varistor का इस्तेमाल करते हैं। बिजली या लाइटनिंग से बचाने के लिए प्राइमरी लेवल पर हमारे सब स्टेशनों में हम इस्तेमाल करते हैं लाइटनिंग अरेस्टर का। ये हमारे सब स्टेशन के इक्विपमेंट जैसे कि ट्रांसफार्मर और भी बहुत सारे इक्विपमेंट को बचाने के लिए हम इसका इस्तेमाल करते हैं। लाइटनिंग अरेस्टर हमारे जितने भी सर्ज आते हैं उनको ग्राउंड कर देता है और हमारे सभी आइटम या हमारे इक्विपमेंट इस सर्ज से बच जाते हैं। वहीं यदि हम बात करें हमारे लोकोमोटिव की, यहाँ भी आपने कई बार देखा होगा कि लोको के रूप पर बहुत सारे इक्विपमेंट लगे हुए होते हैं, जिसमें पेंटोग्राफ, वीसीबी और जीएलए। जीएलए जिसे हम गैपलेस लाइटिंग अरेस्टर बोलते हैं, ये हमारे लोको के रूप पर लगा होता है। ये हमारे लोको के अंडर फ्रेम में लगी हुई हमारे ट्रैक्शन मोटर और यहाँ पर लगा हुआ ट्रांसफार्मर, जिनके कारण स्विचिंग सर्ज आते हैं, उनसे प्रोटेक्ट करने के लिए ये हमारे लोको के रूप पर ये इक्विपमेंट लगा हुआ होता है। यहाँ पर हम एक लाइन या जैसे कि हमारी जो सप्लाई रहती है सिंगल फेज की, उसको कनेक्ट करते हैं और यहाँ ये हमारा ग्राउंड से कनेक्ट होता है, जिसे हम अर्थ बोलते हैं। और यहाँ आप देखेंगे कि जैसे ही हमारे यहाँ पर स्विचिंग सर्ज या कोई लाइटनिंग का सर्ज पड़ता है तो ये नॉर्मल कंडीशन में यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा रेजिस्टेंस रहता है और ये यहाँ पर सर्किट आपका ओपन रहता है। लेकिन जैसे ही आपका स्विचिंग सर्ज आता है, ये आपका जो लाइटनिंग अरेस्टर रहता है ये एक लो रेजिस्टेंस पाथ प्रोवाइड कराता है और ये अर्थ में यहाँ पर आपका ये सर्ज चला हुआ चला जाता है। तो इसकी वजह से ही हमारे लोको के सभी इक्विपमेंट बच जाते हैं और हमारे सभी आइटम यहाँ पर सेफ हो जाते हैं। जैसा कि इस सर्किट में आप देख रहे होंगे कि यहाँ पर एक Varistor हमने कनेक्ट किया हुआ है। जैसे ही आपका सप्लाई आपने दी, यहाँ पर कोई स्विचिंग सर्ज आता है तो स्विचिंग सर्ज की वजह से ये आपका जो Varistor है ये शॉर्ट हो जाएगा। लेकिन इनिशियली कंडीशन में जब ये हमारा Varistor हेल्दी कंडीशन में था, यहाँ पर कोई करंट फ्लो नहीं होता है। लेकिन जैसे ही हमारा ये Varistor शॉर्ट होता है इस स्विचिंग सर्ज की वजह से, जो कि मान लीजिए थ्री किलो वोल्ट का है, तो इसकी वजह से ये आपका पूरा का पूरा करंट आपका इस डायरेक्शन में फ्लो होने लगेगा और ये आपके सर्किट को बाईपास कर देगा। यहाँ पर कोई करंट नहीं होगा, जिसकी वजह से आपका सर्किट प्रोटेक्ट हो जाएगा। जैसा कि इस ग्राफ में भी आप देख पा रहे होंगे कि यहाँ पर एक रेजिस्टेंस और वोल्टेज के बीच में ग्राफ दिया हुआ है। इनिशियली कंडीशन में आप देखेंगे कि जब हमारा वोल्टेज काफ़ी कम है तब यहाँ पर कोई भी रेजिस्टेंस, सॉरी, यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा रेजिस्टेंस है, लेकिन जैसे जैसे आपने यहाँ पर वोल्टेज बढ़ाते गए हैं आपका रेजिस्टेंस कम होते गया। जैसा आपने गैपलेस लाइटनिंग अरेस्टर के केस में देखा था कि लाइटनिंग अरेस्टर में भी इनिशियली कंडीशन में है या हेल्दी कंडीशन में इसका रेजिस्टेंस काफ़ी ज़्यादा हाई होता है, लेकिन जैसे जैसे यहाँ पर कोई सर्ज पड़ता है या कोई वोल्टेज ऐसा आता है तो उसकी वजह से उसका रेजिस्टेंस काफ़ी कम हो जाता है और हमारा सर्किट बाईपास हो जाता है। तो इसीलिए ही हम Varistor यहाँ पर इस्तेमाल करते हैं। आपकी मदद से भी समझ सकते हैं। जैसे आप यहाँ देख रहे होंगे कि आपने यहाँ पर वाई एक्सिस पर करंट को इंडिकेट किया हुआ है और एक्स एक्सिस पर आपका वोल्टेज को इंडिकेट किया हुआ है। जैसे ही आप यहाँ पर इनिशियली कंडीशन में देख रहे होंगे कि 200 वोल्टेज तक आपका यहाँ पर कोई भी करंट नहीं है, लेकिन 250 जैसे ही आता है अचानक से आपका करंट काफ़ी बढ़ जाता है। ये आप देख रहे होंगे यहाँ पर ये करंट आपका काफ़ी ज़्यादा बढ़ गया है और आपका Varistor यहाँ पर काम करना चालू हो जाएगा। अब यहाँ पर आपके सर्किट में जो हैवी करंट है वो नहीं जाएगा, वो करंट Varistor के थ्रू निकल जाएगा। इसके एप्लीकेशन की बात करें तो हम हमारे घरों में भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। लाइन और न्यूट्रल के बीच में हम यदि Varistor को कनेक्ट कर दें तो हमारा सर्किट इससे सर्ज से बचा हुआ रह सकता है, या हम डायरेक्ट प्लग में भी ऐसा एक कॉम्बिनेशन बना सकते हैं जिसमें आप लाइन और न्यूट्रल के बीच में एक Varistor को कनेक्ट करें और उसके साथ ही एक फ्यूज़ को इस तरीके से कनेक्ट करें कि आपका Varistor के साथ फ्यूज इस तरीके से दिखाई पड़े, तो इससे भी आप हमारे सर्किट को बचा सकते हैं। वहीं यदि हम इंडस्ट्री के लिए बात करें तो यहाँ आप देख रहे होंगे कि जब हम सिंगल फेज कनेक्शन इंडस्ट्रीज में लेते हैं तो यहाँ पर Varistor को कैसे कनेक्ट करते हैं। तो यहाँ देख रहे होंगे लाइन और न्यूट्रल के बीच में एक Varistor कनेक्ट किया हुआ है, न्यूट्रल और अर्थ के बीच में भी हमने एक Varistor कनेक्ट किया हुआ है और एक लाइन और अर्थ के बीच में एक Varistor कनेक्ट किया हुआ है। वहीं यदि हम थ्री फेज के लिए बात करें तो यहाँ पर मान लीजिए कोई तीन फेज आर वाई बी आपको दिए हुए हैं और एक अर्थ आपको दिया हुआ है। तो पहला आप एक Varistor जो है वो वी और अर्थ के बीच में कनेक्ट करेंगे, दूसरा जो है आपका वाई और अर्थ के बीच में कनेक्ट करेंगे और तीसरा यहाँ पर आर और ई के बीच में या अर्थ के बीच में आप यहाँ पर कनेक्शन करेंगे। तो इससे आपके सर्किट आपका सर्ज से बचा हुआ रहेगा।
इसे दोस्तों हम वोल्टेज डिपेंडेंट रजिस्टर भी बोलते हैं या नॉन लीनियर रजिस्टर भी इसे हम बोलते हैं। इसके टाइप्स की बात करें तो ये दो टाइप का होता है, silicon carbide voltage dependent resistor और एक और होता है metal oxide voltage dependent resistor. ज़्यादातर हम metal oxide voltage dependent resistor का इस्तेमाल करते हैं और इसमें बहुत कम लीकेज करंट होता है और इसकी स्पीड जो होती है वो काफ़ी ज़्यादा हाई होती है क्लैंपिंग की, और इसकी जो silicon carbide voltage dependent resistor होता है इसकी स्पीड काफ़ी ज़्यादा कम होती है। तो ये कुछ इनके डिफरेंस थे। इसकी कंस्ट्रक्शन की यदि हम बात करें तो यहाँ आप देख रहे होंगे कि ये आपकी मान लीजिए कोई Varistor है और इसके ये दो टर्मिनल यहाँ पर आपको दिखाई पड़ रहे हैं। ये दो टर्मिनल के बीच में आप देखेंगे यहाँ पर दो इलेक्ट्रोड लगे हुए हैं। इन इलेक्ट्रोडों के बीच में ही आपका एक जिंक ऑक्साइड ग्रेन्स रहते हैं छोटे-छोटे और इसमें एपॉक्सी सेल रहती है ये। और यहाँ आप देखेंगे कि नॉर्मली कंडीशन में ये जिंक ऑक्साइड जो रहता है आपका काफ़ी ज़्यादा हाई रेजिस्टेंस प्रोवाइड कराता है, लेकिन जैसे ही यहाँ पर कोई सर्ज मिलता है उसके बाद ये यहाँ पर करंट फ्लो करा देता है। जिंक ऑक्साइड आपका करंट फ्लो कराने के कारण आप यहाँ देखेंगे कि ये शॉर्ट हो जाता है, तो इसीलिए हम इसका इस्तेमाल करते हैं। और मेटल ऑक्साइड Varistor जो होता है हमारा, जो एक टाइप्स हमने बताया, ये 10 से लेके 1000 वोल्ट तक के लिए आपको मार्केट में इजीली मिलता है। ये एसी और डीसी दोनों पर्पस के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। आज के लिए बस इतना ही। आज का ये वीडियो आपको कैसा ही लगा कमेंट में ज़रूर बताएं और इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें जिससे कि आने वाला वीडियो आपको मिलता रहे। Thank you.